मित्रों जै मातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में जै मातादी जरू लिखें मातारानी आप सबी का कल्यान करेंगी मित्रों हिंदु धर्म के लोगों के लिए सामन महिने का बड़ा महत्व है इस महिने में भगवान सीव की बिशेस पूजा अर्चना की जाती है इस महिने में पढ़ने वाले सोमवार का ब्रत काफी महत्व माना जाता है सीव पुरान की अनुसार जो ब्यक्ति सावन सोमवार के ब्रत रखता है भगवान सीव उसकी सारी मनुकामनाय पूर करते हैं सोमवार ब्रत की कथा सुनने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और जादे से जादे सेय करेंगे मित्रों हिंदु धर्म में उपवास रखने का खास महत्तो होता है और हर भगवान के लिए रखे जाने वाले ब्रत की कोई न कोई कथा जरूर होती है जिसके बिना उपवास पूरा नहीं माना जाता है भगवान सिव को सोमवार का दिन प्रिय होने की कारण इस दिन भगवान सिव की क्रिपा पाने के लिए सोमवार ब्रत रखा जाता है बिधी बिधान के साथ पूजा करके ब्रत कथा सुनी जाती है माना जाता है कि सोमवार भ्रत में इस कता का सुनना बेहत जरूरी होता है एक समय की बात है किसी नगर में एक साहुकार रहता था उसके घर में धन की कोई कमी नहीं थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी इस कारण वह बहुत दुखी रहता था पुत्र प्राक्ति के लिए वह प्रतिक सोमवार का ब्रत रखता था और पूरी स्रद्धा के साथ सिव मंदिर जाकर भागवान सिव और माता पार्वती की पूजा करता था उसकी भगती देखकर एक दिन माता परवती प्रसंद हो गई और भगवान सीव से उस साहुकार की मनुकामना पूर करने का आग्रव किया पार्वती जी की इच्छा सुनकर भगवान सीव ने कहा कि हे पार्वती इस संसार में हर प्राणी को उसके कर्मों का फ़ल मिलता है और जिसके भाग में जो होता है उसे भोगना ही पड़ता है लेकिन पार्वती जी ने साहुकार की भगती का मान रखने के लिए उसकी मनुकामना पूर करने की इच्छा जताई माता पार्बती के आगरह पर सिव जी ने साहुकार को पुत्र प्राप्ती का वर्दान तो दिया लेकिन साथ ही यह भी कहा कि उसके बालक की आयू केवल बारह वर्ष की होगी माता पार्बती और भगवान सिव की बात चीत को साहुकार सुन रहा था उसे ना तो इस बात की खुसी थी और ना ही दुख था वो पहले की भाती सिव जी की पूजा करता रहा कुछ समय की बाद साहुकार की घर में एक पुत्र का जन्म हुआ जब वह बालक 11 वर्ष का हुआ तो उसे पढ़ने के लिए कासी भेज दिया गया साहुकार ने पुत्र की मामा को बुला कर उसे बहुत सारा धन्द दिया और कहा की तुम इस बालक को कासी बिद्या प्राप्ती के लिए ले जाओ और मार्ग में यग्य कराना जहां भी यग कराओ वहां ब्राम्हनों को भोजन कराते और दान दच्छिडा देते हुए जाना दोनों मामा भांजे इसी तरह यग्य कराते और ब्राम्हनों को दान दच्छिडा देते कासी की ओर चल पड़े रात में एक नगर पड़ा जहां नगर के राजा की कन्या का बिबाह था लेकिन जिस राजकुमार से उसका बिबाह होने वाला था वह एक आग से काना था राजकुमार के पिता ने अपने पुत्र के काना होने की बात को छुपाने के लिए एक चाल सोची साहुकार के पुत्र को देखकर उसकी मन में एक बिचार आया उसने सोचा की क्योंन इस लड़के को दूलहा बना कर राजकुमारी से विबाह करा दूँ बिवाह के बाद उसको धहन देकर बिदा कर दोंगा और राजकुमारी को अपने नगर ले आऊंगा लड़की को दूलहा के वत्र पाना कर राजकुमारी से बिवाह करा दिया गया लेकिन सावकार का पुत्र इमानदार था उसे यह बात न्याय संगत नहीं लगी उसने अउसर पाकर राजकुमारी की चुनरी के पले पर लिख दिया तुम्हारा विवाह तो मेरे साथ हुआ है लेकिन जिस राजकुमार के संग तुम्हें भेजा जाएगा वह एक आँख से काना है मैं तो कासी पढ़ने जा रहा हूँ जब राजकुमारी ने चुनरी पर लिखी बाते पढ़ी तो उसने अपने माता पिता को यह बात बताई राजा ने अपनी पुत्री को विदा नहीं किया जिस से बारात वापस चली गई दूसरी वोर साहुकार का लड़का और उसका मामा कासी पहुँचे और वहां जाकर उन्होंने यग किया जिस दिन लड़की की आयू 12 साल की हुई उसी दिन यग रखा गया लड़की ने अपने मामा से कहा की मेरी तवियत कुछ ठीक नहीं है मामा ने कहा की तुम अंदर जाकर सो जाओ सिव जी के वर्दान नुसार कुछ ही देर में उस बालक के प्राण निकल गए मृत भांजे को देख कर उसके मामा ने बिलाब सुरू किया संयोग बस उसी समय सिव जी और माता पार्वती उधर से जा रहे थे माता पार्वती ने भागवान से कहा की स्वामी मुझे इसके रोने के सुर सहन नहीं हो रहा है आप इस ब्यक्ति के कष्ट को अवस्य दूर करें जब सिव जी मृतक बालक के समीप गए तो वह बोले की यह उसी साहुकार का पुत्र है जिसे मैंने 12 वर्ष की आयू का वर्द माता पार्वती ने कहा की हे महादेव आप इस बालक को और आयू देने की क्रिपा करें अन्यथा इसके बियोग में इसके माता पिता भी तडप तडप कर मर जाएंगे माता पार्वती की आग्रह पर भगवान सीव ने उस लड़के को जीवित होने का वर्दान दिया सीव जी की क्रिपा से वह लड़का जीवित हो गया सिच्छा समाप्त करके लड़का मामा के साथ अपने नगर की ओर चल दिया दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुँची जहां उसका विबा हुआ था उस नगर में भी उन्होंने यग का आयोजन किया उस लड़के की ससुर ने उसे पाचान लिया और महल में ले जाकर उसकी खातिरदारी की और अपनी पुत्री को विदा किया इधर साहुकार और उसकी पत्नी भूखे प्यासे रहकर बेटे की प्रतिच्छा कर रहे थे उन्होंने प्रणत कर रखा था कि यदि अपने बेटे की मृत्तिव का समाचार मिला तो वह भी प्राण त्याग देंगे परंतु अपने बेटे के जीवित होने का समाचार पाकर वह बहत प्रसंद हुए उसी रात भगवान सीव ने ब्यापारी के स्वपन में आकर कहा कि है स्रेष्टी मैने तेरे सोमवार के ब्रत करने और ब्रत कथा सुनने से प्रसंद होकर तेरे पुत्र की लंबी आयू जो कोई सोमवार ब्रत करता है या कथा सुनता है और पढ़ता है उसके सभी दुख दूर होते हैं और समस्त मनुकामनाएं पूर्ण होती हैं